पहले ही धान खरीदी के लिए सरकार ने पांच दिन का वक्त बढ़ाया हो लेकिन मुझे लिए जिले में इस से बढ़ाए गए समय का लाब किसानों को नहीं मिल पा रहा है क्योंकि जिले के आपको बता दे कई उपारजन केंदों में से दो दरजन से ज्यादा धान खरीदी केंदों में बाद दाने की कमी है और ठाउ नहीं होने की वज़े से धान खरीदी पूरी तरह से बंद है जसके चोलते केंद्र के बाहर खड़ी के संख्या में बली संख्या जो खड़ी हुई है वो किसानों की भीर देखी जा रही है परेश्वान किसान अब अंदोलन का मन बना चुके हैं और ऐसे ही एक धान खरीदी चेंद्रे नवगाव चीनु में किसानों से बाक्षीत की सुरासमवादाता रोहित करश्व अपने मुंगेली जीले में धान करीदी का बुरा हाल है चुर्वाद सही किसान धान बेजने के लिएकर बेहत परिशांग और चिंतित नजर आ रहे हैं क्योंकि सासन द्वाराताय निर्धाय जो तीधी थी निर्धारिश शमय 75 दिन का उसमें से 30 दिन धान खरीदी इस वज़े से नहीं हो पाई क्योंकि किसी दिन बार दाना नहीं थी तो कभी बारिश तो कभी उठाव नहीं होने के वज़े से धान खरीदी पुरी तरीके से परभावित रही है अभी सरकान भली पांच दिन का जो समय बढ़ाया धान खरीदने के लिए लेकिन मुगिली जीले के अधिक्ता धान खरीदी के इंदरों में इन पांच दिनों में एक भी धान खरीदी नहीं हुई है क्योंकि कहीं धान का उठाव नहीं हुआ है और कहीं बारदाना नहीं है जिसके चलते धान खरीदी पुरी तरीके से बंद है और किसान किराय के ट्रेक्टर और वहां से धान लेकर लगाता धान खरीदी केंद्र में पहुंच रहे हैं लेकिन धान नहीं खरीदने की कारान वापस लोट जा रहा है कई तो रात यहीं भी दा रहे हैं देख सकते हैं किस तरीके से किसान यहाँ पास परिसान है ये किसान सिर्फ नवागाचिनू के किसान परशान नहीं है बलके मुंगिली जिले के नवाची उपाजन केंद्र के लगभव अधिकतर जो केंद्र है उनमें जो किसान है वो सभी किसान परशान है जोकि उनकी धान की विक्री नहीं हो पा रही है कही बारदाना की कमी कही धान नहीं जागता है तो फिर ये लोग सड़ा की लड़ाई लड़े के लिए बाब कह रहे हैं केमरे में नई मखाने की सांथ रोहिक कश्याप स्वराद इस्प्रेस मुंगेली